स्टुडेंट्स टुडेंट्स टुडेंट्स अनाधर इंपोर्टेंट टॉपिक ऑफ और्गनिक इवलुशन दाट इस एटावीजम रिवर्शन प्यारे बच्छो में बतादू इसी तर लास्ट टॉपिक ऑफ मॉर्फोलोजीकल एन अनाटोमिकल एविदेंशिस ऑफ और इस कि बाद हमने बहुत सारे टोपिक और कावर करने हैं एम्प्रियो लोजीकल टॉपिकल एवीडेंशिस के लिए और समारे फाइनल एक्जरम्स के लिए वह हमने ठीरिस डिसक स करने हैं और और प्यारे बच्चों मैं बता दूँ यह सब जितने भी हमने नोट्स बनाए है इनकी PDF फाइल बना के ना हम जो अपना चैनल है उसको सब्सक्राइब कर लें उसका डिस्क्रिप्शन हमने बना रखा है उसके अंदर यह सब नोट्स अवेलेबल है तो बीटा टोपिक लेते हम इस अतविजम रिवर्शन मेंज सदन रिअपेरंस अप्सल्टीन अंसेस्ट्राइब क्या बता है मने कुछ करेक्टर्स होके डिसापीर होगे लेकिन एंसेस्टर्स के कुछ करेक्टर सदनली कुछ परसंस निवली बॉन बेबी उसमें वो करेक्टर्स रियपीर होए है इस फिनोमेन इट इस रिवर्शन एटाविजम कुछ एग्जम्पल्स लेंगे हम एटाविजम के रिवर्शन के डाट इस प्रेजंस अब स्मॉल टेल इन निवली बॉन बेबी कोई बच्चा निवली बॉन अभी डवलेपो है और उसमें देख रहे हैं बच्चो यह देख रहे हैं स्मॉल टेल इस प्रेजेंट ठीक है एक्चुली में अर्ली स्टेजिस ओफ एंब्रियो इन हुमन बिक्स गिल क्लैप्स अर प्रेजेंट एच वले इस तेली स्टेंट फ्रेजेंट बिल्कुल उसी तरह से रिजंबल करेगा एंब्रियो लाइक फिश एंब्रियो की थरह से हैं प्रेजेंट ऑब तेल गिल मेंग बच्चों कहां गये इत मींस दुरिंग्मोर्फोजनेसिस्ट इस टेल गिलंग्लेप्स जो कि एंसे यह देख रहा है, डियागराम देख रहा है उसमें टेल बॉन अभी भी प्रेजन्ट है, means ancestors में बचों कहीं न के टेल वैल फंक्शनल रही है, टेल बॉन रिदूस फॉर्म है, वेस्टीज फॉर्म के अनदर, इस कोकेग्स, इस देल बॉन, It is made up of 1, 2, 3, 4 coccygeal bonds. It means the 4 coccygeal bonds are fused to produce the tail bond coccyx. उसके उपर देख रहे हैं, the sacrum is there. This sacrum, it is made up of by the fusion of 5 bonds. 5 sacral bonds fused to produce single sacrum. Means, क्या मता है हमने? The tail bond reduced form में है, vestige form के अंदर है, लेकिन बीठा कुछ newly born babies के अंदर हम tail देख रहे हैं. बिल्कुल clear cut example, कि this character, this structure is well functional in ancestors. इसका मतलब हमारे जो ancestors हैं, वो tailed mammals रहे हैं. Second example, development of power of moving और पीना. ये ear, पीना, इसकी जो auricular muscles जो देख रहे हैं. Auricular muscles हैं, हम सभी के अंदर हैं. reduced form में है, vestige form के अंदर हैं. बच्चों, बटीन, some persons, these auricular muscles become functional, well developed हो गई हैं. पीना, उसको मूँ कर लेते हैं, in the direction of sound. कहां दिखेंग हम, these are well developed in caters, in our ancestors. इस टाइप के हैं, जो कि बीटा sound waves को receive कर रहे. तो पीना, moving of पीना, that power is present. नेक्स एक्जाम्पल, development of large size canines. तो हमारे सामने के देख रहे हैं, four teeth, these are incisors, उसके side में देख रहे हैं, these vestigial canines are present. बच्च परसेंगें, in some persons, individuals, these canines are large sized, well developed canines. इसका मतलब, कार्णी वोरस, जो form है, one is our well functional. हम तो बच्चो, इसका मतलब, जो initial stages के उपर, जो हमारे ancestors रहे हैं. मैं पूरा सब कुछ ही discuss करूँगा, जब मैं evolution, पूरी history देंगे तब. तब मैं बताऊंगा, बच्चो कहां से हमारी जो cooking, food की जो बात कर रहे हैं, कब वो developed हुई. तो उस से पहले हम जितना food लेते थे, that was raw food. तो बच्चो, for that purpose, canines are well developed. But in our case, present man, the modern man, there is no requirement of canines. हम तो सारा cooked food लेते हैं, तो canines की जोर्द नहीं. लेकिन कुछ बेवी की बात करें, कुछ परसेंस के अंदर, these are greatly developed. इसका मतलब, ancestors, हमारे कहीं नहीं कहीं कार्निवोर्स रहे हैं. Next example, presence of long and dense deposition of body hair. ये बिटे डियाग्राम देख रहे हम, ये देख रहे हम, काफी famous person, non-ense, loin boy, रहे हैं, रश्या की बात कर रहे हम, और उसके अंदर, पूरा, entire body, long and dense deposition of hair. Means, कही न कहीं हमारे ancestors की बात करें, तो बिटाओं, उनकी entire body, well covered with hair. Next example, presence of additional pair of nipples, memory glands. In case of modern men, only a pair of thoracic memory glands, nipples are present. But in case of our ancestors, remote ancestors, these memory glands and nipples are present. Extra, on abdominal region, instead of a pair, कोच persons की बात करें, बच्चों, आपी भी हम दिखते हैं कि इन such persons, additional nipples, memory glands are present, instead of thoracic region, these additional memory glands are present on abdominal region. बिल्कुल clear-cut example, जो कि हम ये study कर रहे हैं, बिटाओं, ये this phenomenon study कर रहे हैं हम, कहीं न कहीं हमारे ancestors, उनके अदर additional memory glands, nipples are present. ये सारा जो phenomenon हम study कर रहे हैं, atavism, reversion. And this reversion, जो कि बचों, जो special theory of creation, explain नहीं कर पाई थी. तो ये हम, क्या, atavism, हमें sport कर रहे हैं, organic evolution को, कि the living organism having a tendency, कहां, the animals की tendency to develop certain structures of remote ancestors. ठीक है बच्चों, तिये सारा सब कुछ, सारे evidences, morphological, anatomical, evidences of organic evolution, उसके सारे topics हमने cover कर लिए हैं, उसके बाद next lecture, और और evidence से discuss करेंगे, आज इस topic को यहां complete करते हैं, thank you.